Hello students, welcome back to my channel. तो जैसा कि सभी बच्चों को पता होगा कि क्लास टेंथ का Term 1 का रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया है आपका फर्स्ट फर्स्ट टर्म का, ठीक है। तो देखिए आपका ये जो एग्ज़ाम है बच्चों नवंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आपको काफ़ी टाइम पहले बता दिया गया है, जिससे आप लोग बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हो। और देखो मैंने आप सभी बच्चों को बताया था कि मैं अपने चैनल पे वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ, जिसमें आप लोगों को सिर्फ एक वीडियो में, जैसे मान लीजिए साइंस है तो साइंस का एक बायोलॉजी की सिर्फ एक वीडियो में बनाऊंगा, उसमें आपके सारे चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। सिर्फ जैसे मान लीजिए साइंस के आपके कितने होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ठीक है, तो तीनों के सिर्फ तीन वीडियो बनेंगी और आपकी पूरी टेंथ की साइंस कंप्लीट हो जाएगी और हर बच्चा 90 प्लस मार्क्स आराम से लेके आएगा, ठीक है। और अदर सब्जेक्ट के भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे ऐसे ही, जैसे मैथ हो गया, मैथ में भी आपको तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एसएसटी के आपके हिस्ट्री की सिर्फ एक ही वीडियो बन जाएगी, उसमें पूरा आ जाएगा, ज्योग्राफी की अलग, ठीक है। ऐसे ही अदर सब्जेक्ट की हम लोग मतलब आपको चैप्टर वाइज नहीं कराएंगे, क्योंकि चैप्टर वाइज करने में देखो आप लोगों को क्या होता है कि बच्चे कर नहीं पाते हैं और बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, इसलिए वो लेफ्ट कर देते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसे एक वीडियो दी जाएगी आठ चार सौ चार सौ चार सौ, ये नंबर सभी बच्चे याद कर लें, चाहे आपका मैथ का डाउट हो, फिजिक्स का डाउट हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, किसी भी सब्जेक्ट का डाउट हो, उसका क्वेश्चन जाने के लिए तुरंत सॉल्यूशन पाने के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज करें आठ चार सौ चार सौ चार सौ पे, नंबर को ऐड करें और क्वेश्चन का फ़ोटो खींचें, फिर उसे क्रॉप करें, क्रॉप करने के बाद इस नंबर पे सेंड करें, तुरंत छः सेकंड में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। क्लास सिक्स से लेकर twelfth, IIT, NEET, CBSE board and any other board के कोई भी डाउट जानने के लिए आठ चार सौ चार सौ चार सौ डाउट नट ऐप को डाउनलोड करें और तुरंत इसका सॉल्यूशन पाएँ, जिसमें आपको एक ही वीडियो में करा दिया जाए। और क्योंकि हम लोग इम्पोर्टेंट वाली चीज़ कराएंगे जो एकदम से पढ़ने की होती है और जिसमें आपका समझ में आता है। देखिए आपको दिया गया है सीबीएसई की तरफ से जो Date Sheet आई है, आप लोग देख सकते हो, आपका 30 नवंबर से पहला एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है। पहला एग्जाम आपका कौन सा है, सोशल साइंस का एग्जाम है, जो टाइमिंग दी गई है साढ़े ग्यारह से एक बजे तक, ठीक है। इलेवन थर्टी से आपको वन पी एम तक, थोड़ा लेट दिया गया है क्योंकि सर्दियों का टाइम है तो आप लोगों को पहुंचने में थोड़ा लेट हो सकता है, इसलिए आपको Date Sheet ऐसी दी गई है, ठीक है। फिर थर्सडे को आपको नेक्स्ट एग्जाम है दो दिसंबर को इलेवन थर्टी से वन पी एम तक, ठीक है। टाइमिंग बच्चों सारी सेम है, बस मैं आपको सब्जेक्ट बता देता हूँ। दो दिसंबर को आपका साइंस का एग्जाम है, तीन दिसंबर को बच्चों आपका होम साइंस का है, चार दिसंबर को आपका मैथमेटिक्स का है। देखो मैथ में दो आ जाते हैं, स्टैंडर्ड और बेसिक, ठीक है।
तो आप लोग देख लेंगे आपने कौन सा सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। आप लोग मुझे कमेंट में भी बता सकते हो कि आपने कौन सा सेलेक्ट किया हुआ है, जिसके हिसाब से मैं वीडियोस उसी के अकॉर्डिंग बना सकूं, ठीक है। तो अगर जो जो बच्चा इस वीडियो पर कमेंट करेगा कि हमें वीडियो, हमें वो वीडियो चाहिए, तो देखो क्या होगा, जैसे वीडियो डलेगी मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। तो इसलिए सभी बच्चे कमेंट जरूर करेंगे। 8 दिसंबर को आप देख सकते हो आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन का एग्ज़ाम है। 9 दिसंबर को आपका Hindi course A, Hindi course B का एग्ज़ाम है, ठीक है। 11 दिसंबर को आपका इंग्लिश, ठीक है, लैंग्वेज एंड लिटरेचर, ये सबके पास होती होगी, कंपलसरी होती है ये, ठीक है। हिंदी में आपका हो सकता है किसी के पास कोर्स ए होगा, किसी के पास बी होगा, ठीक है। अब देखो नोट्स, देखो इसमें क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है। Date sheet of the minor subject will be provide to the school separately. The examination of this subject will start from the 17 November, ठीक है। 17 नवंबर से आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन इसमें आपका थर्ड से दिया गया है, ठीक है, क्योंकि कुछ आपके क्या होते हैं स्कूल से स्टार्ट हो जाते हैं। Along above examination of class tenth, examination of a minor subject of the class twelfth will be conducted, ठीक है। Duration of each paper major subject will be 90 minutes का आपका एक एग्जाम है। रीडिंग टाइम इसमें आपको 20 मिनट्स दिया गया है, ठीक है। पहले क्या 15 मिनट दिया जाता था, अब आपको 20 मिनट, 20 मिनट दिया गया है सिर्फ पढ़ने पढ़ने के लिए। Keeping in the view winter season exam will start 8:30, ठीक है। 11:30 पे स्टार्ट किया जाए, मतलब 11:30 बजे। पहले क्या होता था, 10:30 बजे होता था, अब 11:30 कर दिया। Other desired information regarding examination will be upload in the admit card and by the school. देखो एडमिट कार्ड आपका कब आ जाएगा, आपका एडमिट कार्ड 15 डेज पहले आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो बस ये दिया गया। अगर आप लोग कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो विजिट कर सकते हो सीबीएसई की वेबसाइट पे, ठीक है बच्चों। तो ये आपका एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। क्यों? क्योंकि देखो इसे देखने के बाद आप लोग पढ़ाई ज़रूर स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। सभी बच्चे मेरे चैनल के साथ पढ़ना स्टार्ट करेंगे और आप लोग देखोगे कि एक वीडियो में मैंने कैसे एक मतलब आपका सब्जेक्ट कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। जैसे मान लो साइंस के सिर्फ 3 वीडियो में आपकी पूरी साइंस कंप्लीट हो जाएगी क्लास टेंथ की, ठीक है बच्चों। तो होपफुली आप सभी लोग समझ गए होंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।